यूपी में डेवलप्मेंट को बढ़ावा देने और लोगों की यात्रा को आसान बनाने के लिए सूबे के मुख्यमंत्री योगी अदित्यनाथ ने कई बड़ी योजनाओं की घोशना की है इनमें शेहरों, गामों और इंडस्ट्रियल एरियाज के लिए नई सडकों, पुलों और कनेक्टिंग रोड्स का निर्मान शामिल है मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में जो नए इंडस्ट्रियल बेल्ट्स, लोजिस्टिक स्पार्क और बड़े कामकाजी शेत्र बन रहे हैं उन्हें चार लेन रोड से जोड़ा जाएगा इससे इंडस्ट्रियल एरियाज तक लोगों की पहुँच आसान होगी और माल डुलाई भी तेज और सुरक्षित तरीके से हो सकेगी फिलहाल जो सडकें दो लेन या उससे कम चोड़ी हैं उन्हें भी चोड़ा करके कम से कम दो लेन का बनाया जाएगा ताकि ट्रांस्पोर्टेशन आसानी से हो सके मुख्यमंत्री ने सभी विधानसभा शेत्रों के इंपोर्टेंट रोड्स को चोड़ाई कम से कम साथ मीटर यानी दो लेन करने के नरदेश दे दिये हैं साथ ही दूसरे डिस्ट्रिक्ट रोड्स को भी डेढ़ लेन यानी करीब साड़े पांच मीटर चोड़ा बनाया जाएगा इसके लिए लोकल पबिक रिप्रेजेंटेटिव से सुझाव लेकर काम को प्रात्मिक्ता के आधार पर शुरू किया जाएगा इसके लावा तूटे हुए और कम चोड़े पुलों को जल्द से जल्द ठीक कराने की योजना बनाई गई है ऐसे पुल जो हर साल बाढ़ में तूट जाते हैं या खराब हो जाते हैं उन्हें भी मजबूती से बनाने की बात कही गई है मुख्यमंत्री ने ये भी कहा है कि हर विधानसभा शेतर में कम से कम तीन छोटे पुल बनाए जाएंगे ताकि स्थानिये लोगों को ट्रावल करने में कोई परिशानी ना हो ये काम शेहरों की आबादी और जरूरत के हिसाब से किया जाएगा इससे शेहरों में ट्राफिक जाम कम होगा और लोग जल्दी अपनी मंजल तक पहुँच सकेंगे ग्रामिन शेतरों में भी सड़कों को बहतर बनाने पर खास ध्यान दिया गया है जो गाओं या बस्तियां मुख्य सड़कों से दूर है और जिनकी आबाती 250 से ज्यादा है वहां तक कनेटिंग रोट्स बनाई जाएंगी इससे गाओं के लोग आसानी से मुख्य सड़कों तक पहुँच सकेंगे इसी तरह अगर दो गाओं की आबादी 2500 से ज्यादा है और वो पास पास हैं तो उन्हें भी जोडने के लिए नई सड़कों का निर्मान किया जाएगा इसके लिए सर्वेक्षन करवा कर जरूरी जगहों को आइडेंटिफाई किया जाएगा मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कि जहां भी बड़े पुल खराब हैं उन्हें तुरंत ठीक करवाया जाए इसके साथ ही जरूरत वाले इलाकों में ने पुल बनाने के प्रस्ताव तयार किये जाएगी और इन पर तेजी से काम शुरू किया जाएगा राजे के सभी जिलों को इस विकास की योजना का लाब मिलेगा रेल लाइन पर ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज से जुड़े जो भी प्रस्ताव हैं उन्हें तुरंत केंदर सरकार को भेजने का नरदेश दिया गया है राजे सरकार की ओर से हड़ जरूरी सायोग दिया जाएगा ताकि इन कामों में किसी तरह की देरी ना हो मुख्यमंत्री ने इस बात पर जोर दिया कि हड़ जिले और अलाके में जहां-जहां जरूरत है वहां के लिए प्रस्ताव तयार किये जाएंगे सभी शेत्रों का सर्वे करवा कर उनके जरूरतों को प्राथमिक्ता दी जाएगी ब्यूरो रिपोर्ट यूपी तक